सुप्रभाद वसिन साथ स्वागत आपका बताएं सर बाजार थोड़ी सुष्टी के मूड में है व्यू डाइरेक्शन और साथी आपकी तरह से अपडेट्स अब जो आपका एक महिने का अंडर पर्फॉर्मंस था वो मेरे ख्याल से खतम हो रहा है अब आपको बता है कि कल फेट की मीटिंग के जो CPI नंबर ने उस पर काफी जो भी आपके एक्शन है और मुझे लगता है दब बॉटम डाउट और यह टाइम है लेने के लिए तो मुझे कोई दो राए नहीं यूशुड इंक्रीज और और आपको का इस अटारा दोसों आपको बंदरा तारीक के बाद जरूर दिखेंगे तो लेने की चेस्ता कीजिए आपको अपडेट भी दो और नहीं काल भी दे दो जी सबीज बताए आपको मैंने काता वेदानता देखिया आउट परफॉर्म है एलेंटी एवी बीटीनो मेरे आउट परफॉर्म स्रॉक्स हैं अब आपके लिए मैं दो नहीं तीन पिक्स हैं आपके तो मैं शिभू करूं जी सर प्लीज बताए कब हमें सुना है के MSCI इंडेक्स में अब मिटकाप PSU's भी यूनों आर बिंग इंटुदेट तो दैट गिस दो कॉंफिदेंस ऑन बैलन शीट, कॉंफिदेंस अन इन्वेस्टर और मुझे कोई दो रहा है नहीं, PSU's stocks are now set to rise यब यह 44,000 थे यह कह थे और आज कह हैं यह इनक सब्सक्राइब का टार्गिट, बैंक Nifty can go to 42,000, it will leave the indexes in the next two days, by IDFC first, 57,50 पैसे, 57,50 में, 56 का stop loss, 61 का target, and last but not least, Bank of Baroda, साड़े साड़े सरसख में लीजिए, stop loss of 63,50, 180 का target is coming in the next three days. Okay, Bank Nifty के futures खरीदारी करने के रहाए, 41,530, 41,550 के आसपास futures ले ले लें यह लेवल जो है, बसिन साब ने दिये हम futures के हैं, और 41,340 का आपका stop loss होगा, और 42,000 का target होगा, एक बार Bank Nifty के levels फिर से ले आए, 41,340 stop loss, 42,000 का target, Bank Nifty के futures के लेवल है, और IDFC खरीदे 57,50 के आसपास, 57,50 के आसपास, यहां पर 56,50 का लगाएं, आप stop loss, 101 का target होगा, और 67,50 के आसपास, Bank Nifty को बरूड़ा करीदा है, 63,50 का stop loss होगा, और 60,50 के मतलब एक लगाना आगे है, और 180 का target, 167,50 के आसपास करीदे, 163,50 का stop loss है, और 180 का target आपका होगा, आगे उपर की तरफ, यह है आप कीजिए, सारे की सारे,